जूनियर आफिसर एसिस्टेंट आईटी पोस्ट कोड 556 का परिणाम लटकाने के चलते अभ्यर्थियों ने एक बार फिर से हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर कार्यालय के बाहर अनिश्चितकालीन धरना शुरू कर दिया है। अभ्यर्थियों ने चेताया है कि अगर दो दिन के भीतर परिणाम नहीं निकला तो सोमवार से अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल शुरू की जाएगी। खराब मौसम और बारिश के बीच भी अभ्यर्थी रात भर आसमान तले टेंट लगाकर बैठे रहे हैं। धरने पर बैठे हुए अभ्यर्थियों का कहना है कि परिणाम निकालने के लिए पिछले आठ महीने से आश्वासन दिए जा रहे हैं, जबकि औपचारिकताएँ पूरी हो गई हैं। उन्होंने बताया कि परिणाम पर कोई स्टे नहीं है, जिसके चलते परिणाम नहीं निकाला जा सके। अभ्यर्थियों का कहना है कि पूरे प्रदेश से अभ्यर्थी लगातार चयन आयोग के चक्कर काट कर थक चुके हैं, लेकिन हर बार आश्वासन देकर वापस लौटाया जा रहा है। उन्होंने बताया कि अब तीन साल हो गए हैं, लेकिन इतने लंबे समय तक परिणाम नहीं निकाला जा रहा है।
जैसा कि आप सबको पता है कि हमारा जो परिणाम है जे ओ I T पाँच सौ छप्पन का, वो पिछले आठ महीनों से जो है लटका हुआ है और उस परिणाम को H P S S C अभी भी रिलीज़ नहीं कर रहा है। ये एक सोचने का विषय है कि आखिर क्यों हमारा परिणाम जो है ये नहीं दिया जा रहा है, कैंडिडेट्स को नहीं क्यों नहीं दिया जा रहा है। इसके संदर्भ में हमारी बात पहले भी हो चुकी है H P S S C के कुछ अधिकारियों से कि हम जो है परिणाम दे देंगे, हमने अपना रिप्लाई भेजा हुआ है कार्मिक विभाग को, शिमला को, तो वहाँ से जैसे ही रिप्लाई आएगा उसके बाद हम परिणाम जारी करेंगे। और रही बात कोर्ट केसेस की कि कोर्ट केस लगे हुए हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, कोर्ट केस लगे हुए हैं पर उस पर इस परिणाम पे या कोई ऐसा कोई स्टे नहीं है कि जो इनको बाध्य करता है कि हम परिणाम नहीं देंगे। तो अभी तक जो सिलसिला है वो आश्वासनों का, पहले आपने हमने कई बार आपको इंटरव्यू दिया है जिसमें ये कह रहे हैं कि हम परिणाम जो है जारी कर देंगे आठ दस दिन में, पर वो अभी तक संभव नहीं हो पाया है। और परिणाम जो है वैसे ही अभी भी उसी स्थिति में है कि परिणाम हमने नहीं देना है और उस परिणाम को अभी तक नहीं दिया जा रहा है। तो मेरा माननीय अध्यक्ष महोदय और सचिव महोदय से ये विनम्र निवेदन है कि हमारा परिणाम जल्दी से जल्दी दिया जाए, जो पिछले आठ महीनों से लंबित है। भर्ती प्रक्रिया को भी चले हुए काफ़ी समय हो गया है, लगभग तीन साल होने के करीब समय जो है पूरा होने को आ गया है। तो हमारे परिवार वाले भी, घर वाले भी, रिश्तेदार भी चिंतित हैं कि आखिर जो बच्चे मेहनत कर रहे हैं तो उनको उनका रिजल्ट क्यों नहीं दिया जा रहा है। सबसे बड़ा विषय यही है। और बेरोज़गार कब से इस रिजल्ट के लिए जो है टकटकी लगा रखे हैं कि हमारा परिणाम आएगा और हम और टेस्टों की भी तैयारी करेंगे।
आज जो आपने रहेगी इसका सारा।
आ, हमारी क्रमिक हड़ताल जो रहेगी ये अब कंटिन्यू रहेगी, जारी रहेगी। जब तक परिणाम जो है आयोग वेबसाइट के ऊपर टैग नहीं कर देता है तब तक हमारा ये जो भूख हड़ताल है ये सॉरी हमारा जो क्रमिक अनशन शुरू होगा ये सोमवार से हम शुरू करेंगे क्रमिक अनशन। अभी हमारा जो है ये सिंपल धरना प्रदर्शन है जिसमें हम बिल्कुल शांति से धरना प्रदर्शन करेंगे और अपनी आवाज़ को मीडियम के माध्यम से एचपीएसएससी और सरकार तक पहुंचाएँगे। और जो फाइल पिछले 22 दिसंबर 2018 से कार्मिक विभाग गई है, उस पर क्यों अभी तक रिप्लाई नहीं आ रहा है, इसके बारे में भी हम ये पूछना चाह रहे हैं कार्मिक विभाग से भी कि क्यों नहीं फाइल पे साइन हो रहा है, क्योंकि कोर्ट की जो डायरेक्शन है जो भी है, उन्होंने बोला कि आप एलिजिबल कैंडिडेट को इसमें कंसीडर कर दो। अब इन्होंने जिसको कंसीडर करना है, इनके नज़र में जो एलिजिबल है उसको कंसीडर कर सकते हैं। हमारा इसके ऊपर कोई वो विरोधाभास नहीं है। रही बात रिजल्ट की, तो हमें रिजल्ट चाहिए, चाहे जिस भी बेस से रिजल्ट आए, हमें बस रिजल्ट चाहिए।
रिजल्ट के विषय पे पिछले कल से यहाँ धरने पे बैठे हुए हैं। हम बोर्ड के अधिकारियों से भी काफ़ी बार मिले, पिछले तीन चार दिन से हम कंटिन्यू मिले थे, तो हमें ये बोल रहे थे कि आप यहाँ पे मत मत बैठो, क्योंकि हमें सीएम से भी आश्वासन मिला था चौबीस तारीख को मंडी में कि आपका जो रिजल्ट है वो दो से तीन दिन में हम शिमला से ऑर्डर पास करवा देंगे और आपका रिजल्ट इसी हफ्ते के लास्ट में डिक्लेयर हो जाएगा। बट हम आज दोबारा से बोर्ड के अधिकारियों से मिले तो ये अभी भी यही कह रहे हैं कि हमें शिमला से गवर्नमेंट की तरफ से अभी भी आपके जो रिप्लाई हमने मांगा हुआ है उसके ऊपर कोई डायरेक्शन नहीं है।
गौरतलब है कि पिछले तीन सालों से जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट का परिणाम लटका हुआ है और गत 17 से 22 दिसंबर 2018 तक भी कार्यालय के बाहर अभ्यर्थियों ने धरना प्रदर्शन जारी रखा था, लेकिन आयोग सचिव के आश्वासन दिए जाने के बाद परिणाम 10 जनवरी को निकालने की बात कही थी, लेकिन अब जनवरी माह बीतने के बाद भी परिणाम नहीं निकाला गया है, जिससे अभ्यर्थियों में गहरा रोष है।